हेलो एवरीवन, इस वीडियो में मैं आप सबको बताऊंगी कि अगर आप इग्नू से एम ए psychology कर रहे हैं तो आपका एक पेपर है होगा सिक्सटीन, ट्वेंटी सिक्स या थर्टी सिक्स जो भी आप हैं, ओ बी या क्लिनिकल काउंसलिंग, तो उसमें आपको synopsis बनानी होगी। तो वो synopsis स्टार्ट कैसे करते हैं, कहाँ से बनाते हैं, बहुत लोगों को कोई आइडिया नहीं होता है synopsis क्या होती है, कैसे बनाना है। और आपका जो ड्यूरेशन है एमए करने का, दो साल से वो चार साल पाँच साल हो जाता है। तो synopsis एक्चुअली में क्या होती है, उसे बनाते कैसे हैं, वो मैं आपको इस वीडियो में बनाऊंगी, बताऊंगी। और इसका ये पार्ट वन है, तो इसके आगे भी पार्ट टू आएगा और हो सकता है अगर ज़रूरत पड़े तो पार्ट थ्री भी। Okay, so first of all synopsis का मतलब होता है कि आप जब कोई रिसर्च करोगे तो आपको अपने अप्रूवल के लिए कि आप वो रिसर्च को कैसे करोगे, क्या टॉपिक है आपका, इस सब के लिए एक synopsis प्रेजेंट करनी होती है। वो synopsis जब आपकी अप्रूव हो जाती है उसके बाद आप डेटा कलेक्ट करने का काम करते हो और अपनी रिसर्च को आगे कंटिन्यू करोगे। ओके, तो पहले तो इस वीडियो में I am not going to tell you technical things कि गाइड क्या होगा और कैसे उसकी ये सारी चीज़ें होंगी, तो वो I will discuss in some other video. तो सबसे पहले आपको अपने synopsis के लिए चार पांच टॉपिक सेलेक्ट करने हैं और वो चार पांच टॉपिक्स आपको अपने गाइड को दिखाना है। वो जब अप्रूव कर दें उन टॉपिक्स को, किसी भी एक टॉपिक को, तो उसके बाद आप अपने synopsis को कंटिन्यू कर सकते हो। तो अब वो चार पांच टॉपिक्स को सेलेक्ट कैसे करना है, तो सबसे पहला स्टेप आपका ये है कि आप अपनी पहले पॉपुलेशन डिसाइड करो। पॉपुलेशन का मतलब रिसर्च में होता है आपको किन लोगों के ऊपर रिसर्च को करना है, तो वो आपकी पॉपुलेशन होगी। ठीक है, आप पहले ये सोच लो कि आपको टीचर्स पे रिसर्च करनी है, स्टूडेंट्स पे करनी है, एडोलेसेंट्स पे करनी है, होम मेकर्स पे करनी है। ठीक है, तो जब आपका ये चीज़ डिसाइड हो जाए, ये डिसाइड आप अपने इंटरेस्ट पे कर सकते हो कि आपको जो भी इंटरेस्ट है और आपको जो भी लगे कि आप इन लोगों को जल्दी अप्रोच कर सकते हो, तो ऐसे ही लोगों को आप अपनी पॉपुलेशन बनाओ। अच्छा, इसमें हो सकता है आपको कुछ हिंट भी मिल जाए कि आपको synopsis के लिए क्या टॉपिक लेना है, क्योंकि कुछ एग्जांपल्स मैं दूंगी कि आप क्या-क्या और कैसे-कैसे कर सकते हो। ओके, तो सबसे पहला स्टेप है कि आप ये सोच लो कि आपको किन पर रिसर्च करनी है, क्या कौन लोग होंगे जिन पर आप रिसर्च को कंडक्ट करोगे। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप आता है कि आप अपने वेरिएबल्स डिसाइड कर लो कि मान लो आपने ये ले लिया कि हाँ आप स्टूडेंट्स पे करोगे, ठीक है, तो अब स्टूडेंट्स भी कई तरह के हैं, स्कूल लेवल पे हैं स्टूडेंट्स, यूनिवर्सिटी लेवल पे हैं, ठीक है। तो आप ये डिसाइड करो कि अगर स्कूल लेवल पे तो एलिमेंट्री है, हाई स्कूल है, सीनियर सेकेंडरी है, क्या है, ठीक है, किस पे आपको रिसर्च करनी है। और ये सारी चीज़ें आप पहले अपने जो भी आपके कन्वीनियंट हो आप उस हिसाब से देखो, क्योंकि ये मास्टर्स लेवल की है और यहाँ मोस्टली इग्नू में आपको बस इसको करके कंप्लीट करना होता है किसी तरीके से, ठीक है।
तो आप अपना ये भी देखो कि हाँ आप कितना कर सकते हो। अगर आप बहुत ज़्यादा बड़ी रिसर्च करने के एबल हो तो आप वो भी कर सकते हो, अदरवाइज़ आप अपने हिसाब से रिसर्च को छोटा भी कर सकते हो। तो अब आप ये सोच लो कि अगर जैसे आपने स्टूडेंट्स ले लिया तो अब स्टूडेंट्स पे आपको हाई स्कूल स्टूडेंट्स मान लो आपने सेलेक्ट कर लिए, उसके बाद अब आप ये सोचो कि हाई स्कूल स्टूडेंट्स पे आप क्या-क्या मेजर कर सकते हो। एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बताती हूँ, आप हाई स्कूल स्टूडेंट्स पे स्ट्रेस लेवल मेजर कर सकते हो, उनका सेल्फ कॉन्सेप्ट मेजर कर सकते हो, emotional intelligence, self esteem, academic anxiety, ठीक है। ये मैंने आपको कुछ एग्जाम्पल्स दे दिए। अब ये आपने डिसाइड कर लिया कि हाई स्कूल स्टूडेंट्स पे हम ये करेंगे। मान लीजिए आप अगर कुछ और पॉपुलेशन लेते, जैसे मान लो आपने मैरिड पीपल लिया, तो अब आप मैरिड पीपल पे किस क्या स्टडी कर सकते हो, उनका क्या देख सकते हो, तो लाइफ सेटिस्फैक्शन देख सकते हो, मेंटल हेल्थ देख सकते हो, एडजस्टमेंट देख सकते हो। ओके, तो पहले आपने ये डिसाइड करा कि आपकी पॉपुलेशन कौन होगी, किस पे आपको रिसर्च करनी है। उसके बाद नेक्स्ट आपको ये डिसाइड करना है कि जिन लोगों को आपने सेलेक्ट किया है उन पे किस तरह की रिसर्च हो सकती है, उनके उनका क्या मेजर किया जा सकता है, ठीक है। तो नेक्स्ट स्टेप आपका हो गया कि आपको वेरिएबल डिसाइड करने हैं। फिर स्टेप थ्री आता है कि अब आपको अपने टूल्स डिसाइड करने हैं। अच्छा, ये बात ध्यान में रखिएगा कि ये जो मैं आपको स्टेप्स बता रही हूँ, ये जब हम रियल लाइफ में रिसर्च करते हैं तो शायद इस तरीके से कंटिन्यू नहीं करते, ये रिसर्च का प्रोसीजर नहीं होता है। लेकिन क्योंकि हमारे पास गाइडेंस नहीं होती है IGNOU में और हम बिल्कुल नए, नए होते हैं इस फील्ड में, तो हमें नहीं पता होता है क्या करना है। इस वजह से मैं आपको ऐसे स्टेप्स बता रही हूँ जो प्रैक्टिकल हैं, जो आप करोगे, एक्चुअल में करोगे, ठीक है। तो अब आपका स्टेप थ्री आता है कि टूल फाइंड करना है। अब आपने जब ये यहाँ पे डिसाइड कर लिया कि आपके वेरिएबल्स क्या होंगे, जैसे आपने स्ट्रेस लेवल डिसाइड किया कि हाई स्कूल स्टूडेंट्स का मुझे स्ट्रेस लेवल मेजर करना है और उनका इमोशनल इंटेलिजेंस मेजर करना है, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ आपने डिसाइड कर ली। अब आप टूल फाइंड करो। टूल कैसे ढूंढोगे? आप गूगल पे जाओ और वहाँ पे टाइप करो कि psychological test to measure self concept या सेल्फ एस्टीम, जो भी आपने वेरिएबल लिया, ठीक है। Psychological test to measure this this जो भी आपका वेरिएबल है। तो आपको कई सारी चीज़ें वेबसाइट्स वहाँ पे मिलेंगी। अब अगर आपको इस कीवर्ड से नहीं मिल रहा है तो आप कुछ और डालो, tools to measure self concept, tools to measure mental health, ठीक है, इस तरह से डालो। तो कुछ टूल्स फ्री में अवेलेबल होंगे, या अगर आपका जो स्टडी सेंटर है वो आपको टूल प्रोवाइड करवा देता है तो बहुत अच्छी बात है, बट अगर वो नहीं, वहाँ से आपको कोई गाइडेंस नहीं मिल रहा है तो आप इस तरह से कर सकते हो, जो भी टूल्स अवेलेबल। अब यहाँ पे भी आप ये चीज़ कर सकते हो कि मान लो आप सेल्फ कॉन्सेप्ट का टूल ढूंढ रहे हो, वैसे बहुत अवेलेबल है सेल्फ कॉन्सेप्ट पर, मान लो आपको ये नहीं मिला तो अब आप क्या कर सकते हो कि आप कुछ उसी से आप अपनी पॉपुलेशन को सेम रखो, बट अब आप यहाँ पे अपना वेरिएबल चेंज कर लो कि मान लो आपको वो टूल नहीं मिल रहा है तो आप सेल्फ कॉन्सेप्ट की जगह सेल्फ एस्टीम मेजर कर लो, अकेडमिक एंजाइटी मेजर कर लो, कुछ और अपना चेंज कर लो, टूल नहीं मिल रहा है तो, ठीक है। बट मोस्टली वैसे टूल्स अवेलेबल होते हैं कुछ फ्री में, आप उन्हें डाउनलोड कर सकते हो।
ये हो गया हमारा टूल का। अब उसको आप डाउनलोड कर लो, पीडीएफ फॉर्म में होंगे, उसे डाउनलोड करके रख लीजिए, ओके। उसके बाद आता है स्टेप फोर है कि अब आप स्टैटिस्टिक्स डिसाइड करो, ठीक है, कि आपको आपने अपना आ, कि क्या करना है। मतलब स्टैटिस्टिक्स का मतलब है मोस्टली हम लोग यहाँ पे एमए में जो इस तरह के में दो कॉमन स्टैटिस्टिक्स होती हैं, that is T test and correlational test, okay. Correlational research, correlation देखना और टी टेस्ट लगाना। किसी किसी में जो होता है वो दोनों चीज़ें लग सकती हैं, आप कोरिलेशन भी लगा सकते हो, टी टेस्ट भी लगा सकते हो, और किसी में आप सिर्फ टी टेस्ट लगाओगे। तो जैसे अब आपने ये मान लिया कि आपने स्टूडेंट्स ले लिया, आपको हाई स्कूल स्टूडेंट लेना है। अब टी टेस्ट का मतलब क्या होता है? टी टेस्ट हम तब लगाते हैं जब हमें दो ग्रुप्स को कंपेयर करने होते हैं, ठीक है। तो दो ग्रुप को कंपेयर करने के लिए हम टी टेस्ट यूज़ करते हैं। अब हाई स्कूल स्टूडेंट्स आपने ले लिया, जो बहुत कॉमन होता है कि आप हाई स्कूल को मेल और फीमेल ले लो, ठीक है। आपने हाई स्कूल स्टूडेंट्स ले लिया, उसमें आपने अपना सैंपल ले लिया, उसमें आपने उसको डिवाइड कर लिया। अब सैंपल भी आप छोटा ही लोगे, ठीक है, बहुत नहीं, जितना भी आपने सैंपल लिया उसका आपने हाफ हाफ कर दिया कि इतने मेल होंगे और इतने फीमेल हो जाएंगे, ठीक है। अब मान लीजिए आपने जो वो लिया था, स्टूडेंट्स लिए, हाई स्कूल स्टूडेंट्स लिए, उसके बाद आपने सेल्फ कॉन्सेप्ट मेजर करना है और एकेडमिक एंजाइटी मेजर करनी है, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ें आप मेजर करोगे किस पे, जो आपके हाई स्कूल स्टूडेंट्स हैं मेल और फीमेल उन पर। तो आप मेल और फीमेल की सेल्फ कॉन्सेप्ट को कंपेयर करोगे, आप मेल और फीमेल हाई स्कूल स्टूडेंट्स की एकेडमिक एंजाइटी को कंपेयर करोगे। तो आपका जो सैंपल है वो एक है, ठीक है, हाँ, मेल एंड फीमेल। तो इन पे आपको एक वेरिएबल पे दोनों लोगों को कंपेयर करना है, ठीक है। तो ये चीज़ करते हैं टी टेस्ट यूज़ करते टाइम। अब उसके बाद आपने मान लीजिए कि आपने अगर कोरिलेशन अभी आपको स्टडी करनी है, कोरिलेशन भी देखना है, तो आप जैसे आ, तो आप सेल्फ कॉन्सेप्ट और एकेडमिक एंजाइटी ले लो, ठीक है। तो जैसे मान लीजिए आपने सेल्फ कॉन्सेप्ट और एकेडमिक एंजाइटी ले लिया, अब आपको इस पर कोरिलेशन भी लगाना है कि जिनकी सेल्फ कॉन्सेप्ट हाई होता है उनकी एकेडमिक एंजाइटी कैसी होती है, तो आप एक कोरिलेशन भी देख सकते हो। अच्छा, ये पूरा जो पार्ट है वो कंप्लीट डेटा एनालिसिस का पार्ट है। तो ये जब मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगी डेटा एनालिसिस कैसे करना है, तो उसमें बहुत डिटेल में आपको समझा दूंगी। बट यहाँ पे आपका फ़िलहाल इतना काम है कि आपने जैसे वो ले लिया कि हाँ अपने को ये वेरिएबल चाहिए, और आप बस आप टी टेस्ट और कोरिलेशन जो सबसे इजी होता है, मैं आपको यही सजेस्ट करूँगी कि इन्हीं दोनों में से कुछ ले लो, या तो सिर्फ टी टेस्ट ले लीजिए या तो कोरिलेशन यूज़ करेंगे आप, तो कोरिलेशन में टी टेस्ट और आ, मतलब टी टेस्ट अपने आप ही यूज़ हो जाता है और कोरिलेशन भी हो जाता है, ठीक है। वो सब मैं आपको डेटा एनालिसिस वाले पार्ट में बताऊंगी। तो यहाँ पे अब आपका ये डिसाइड हो गया कि हाँ स्टैटिस्टिक्स में हमें दो ग्रुप को कंपेयर करना है। जैसे मान लीजिए आपने मैरिड पीपल लिया तो आप मैरिड और अनमैरिड को एक टेस्ट दोगे, उसके बाद जो भी दोनों का रिजल्ट आएगा उसको आप कंपेयर करोगे, तो टी टेस्ट लगाया, ठीक है।
इसी तरह से आप सारे मतलब आपको जो भी आपने वेरिएबल लिया उस पर आप डिसाइड कर सकते हो। आई विल सजेस्ट कि टी टेस्ट और कोरिलेशन ही यूज़ करें। ओके, उसके बाद नेक्स्ट स्टेप आता है कि आपको अपने टॉपिक लिखना है, स्टेटमेंट, मतलब sorry write statement of topic. Okay, अपना जो भी आपने टॉपिक पूरा आपने ये सारी स्टडी कर ली, अब इसको आप एक स्टेटमेंट फॉर्म में लिखो। जैसे मैंने आपको बताया self concept and academic anxiety among high school students of Delhi. अब ये स्टेटमेंट लिखते टाइम तीन चार चीज़ें ध्यान में रखनी है कि आपके इस स्टेटमेंट के अंदर आपके वेरिएबल्स आने चाहिए जो आपने वेरिएबल सेलेक्ट किया है, प्लस आपकी पॉपुलेशन आनी चाहिए कि आपने आप किन लोगों पे करोगे वो, ठीक है। उसके बाद लोकेशन जो होता है वो ऑप्शनल होता है, आप चाहो तो डाल सकते हो, चाहो तो ना डालो, ठीक है। जैसे मैंने अपनी रिसर्च में लोकेशन डाली थी, जैसे ये मेरे जो टॉपिक है relationship between spirituality and quality of life among post graduate students in, मैंने अपनी सिटी का नाम डाल दिया था, बट जो बाद में जो करेक्शन आया उसमें उन्होंने बोला कि सिटी का नाम हटा दीजिए, so I removed in dissertation. तो आप चाहो तो डाल सकते हो अगर कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन ये जो self concept and academic anxiety among high school students of Delhi है, ये भी किसी की रिसर्च है, ये अप्रूव हो गई थी, तो that is not the issue. हो सकता है कुछ कभी हटा देते हो कभी नहीं हटाते हो, आई डोंट नो। तो ये आप डाल सकते हो या ना भी डालो, जैसे आपकी मर्ज़ी। इस तरह से आपको मतलब सिर्फ दो चीज़ें कंपलसरी आपको ध्यान रखनी है कि आपको अपने वेरिएबल्स और अपनी पॉपुलेशन, ये दोनों आपको स्टेटमेंट में डालने हैं। और एक और चीज़ होती है जो ऑप्शनल होती है कि आप अपने आप अपने रिसर्च डिज़ाइन जो है आपका वो भी आप लिख सकते हो। जैसे यहाँ पे मैंने ऑप्शनल करके आप कोरिलेशनल स्टडी लिखा है, ठीक है, तो आप चाहो तो इसको इस तरह कोलन लगा के वो भी लिख सकते हो। नेक्स्ट है आप comparative study on emotional intelligence and problem solving ability among adolescents a gender perspective. तो ये कंपैरेटिव स्टडी है, यानी कि ये इसमें टी टेस्ट लगाया हुआ है, दो लोगों को ग्रुप को कंपेयर किया। अब ये कैसे किया होगा कि उन्होंने जो है वो लिया होगा जेंडर पर्सपेक्टिव है, तो यानी मेल और फीमेल, मेल और फीमेल को इमोशनल इंटेलिजेंस पे दिया होगा, उन दोनों को कंपेयर किया होगा, दोनों को सेम टेस्ट दे के उन दोनों को कंपेयर किया होगा, उनका जो मीन आया होगा उसका टी टेस्ट निकाला होगा। फिर प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटी मेल को दिया होगा, फीमेल को दिया होगा टेस्ट, और जो भी उसका रिजल्ट आया होगा उसका कंपेयर किया होगा टी टेस्ट से। ओके, तो ये इस तरह से ये चीज़ होती है। देन ये टॉपिक मेरा है रिलेशनशिप बिटवीन वाला, तो आप कोरिलेशनल स्टडी इसमें आगे लिखा हुआ है, आप चाहो तो ये लिख सकते हो, चाहो तो ना लिख सकते हो। सो दिस इज़, बस ये स्टेटमेंट आपको इस तरीके से बनानी होती है। ओके, अब अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है, कुछ भी इस वीडियो से रिलेटेड कुछ भी पूछना है तो you can ask me on Telegram, और I will try to help you with every possible mean. So this is it for this video. Hope you liked it. Thank you for watching. Have a good day ahead.